दोस्तों फाइनली पेटीएम के बाद में PhonePe में भी आ चुका है UPI Lite वाला ऑप्शन। अब ये जो फीचर है सबसे पहले आया था पेटीएम के अंदर और अब आ चुका है PhonePe के अंदर। तो मैंने सोचा कि वीडियो क्रिएट कर देते हैं क्योंकि PhonePe के जो यूजर्स हैं इंडिया में वो पेटीएम से काफ़ी ज़्यादा है। अब ये UPI Lite है क्या? यूपीआई जो लाइट है वो बिल्कुल यूपीआई की तरह ही काम करता है, लेकिन थोड़ा इसका तरीका अलग है। वो कैसा वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए पहली बात तो ये कि इसके अंदर एक वॉलेट होता है, जैसे आपका PhonePe वॉलेट, पेटीएम वॉलेट होता है, उस तरीके से UPI Lite का एक वॉलेट होता है और इस वॉलेट के अंदर आप टू थाउजेंड रुपीज़ तक ऐड कर सकते हैं एक बार में, ठीक है। दो हज़ार रुपये आप एक बार में ऐड कर सकते हैं और आप इसके अंदर दो सौ रुपये तक की पेमेंट बिना किसी पिन डाले कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप दो सौ रुपये तक की पेमेंट किसी को भी कर सकते हैं बिना किसी पिन डाले, चाहे वो कोई मर्चेंट हो या कोई भी हो। आपको उसको क्यूआर कोड को स्कैन करना है, आप that's all, आप दो सौ रुपये तक की पेमेंट कर सकते हैं बिना किसी यूपीआई पिन को डाले। अब देखिए इसके काफ़ी सारे फायदे हैं। पहली बात तो ये कि अगर आप पाँच दस बीस रुपये या पच्चीस रुपये या पचास रुपये कोई पेमेंट करते हैं तो आपके जो बैंक की स्टेटमेंट है उसके अंदर वो नहीं भरेगी, मतलब कुल मिला के जो ट्रांजेक्शन है उसका अकाउंट नहीं होंगे क्योंकि वो आपके UPI Lite से आप कर रहे हैं। दूसरी बात, इसका अंदर जीरो परसेंट बैंक फेलियर है, यानी कि कभी कभी क्या होता है जब आप यूपीआई के थ्रू पेमेंट करते हैं तो आपके बैंक के सर्वर काम नहीं करते और आपकी पेमेंट नहीं हो पाती। ऐसे उसमें ये बिल्कुल काम करने वाला है क्योंकि यहाँ पे जो आप पैसा है वो आपके बैंक के थ्रू नहीं कट रहा, वो आपका बैंक से आपने UPI Lite में लोड कर लिया है और UPI Lite के थ्रू हो जाएगा। तो कुल मिलाकर अगर आपके बैंक के सर्वर डाउन भी हैं तो भी आप लोग UPI Lite के थ्रू पेमेंट कर सकते हैं और सामने वाले मर्चेंट के अकाउंट में वो ईजिली पहुंच जाएंगे। तो अब चलते हैं PhonePe के एप्लीकेशन में और देख लेते हैं इसको कैसे एक्टिवेट करना है। तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा।
सो गाइस, हम लोग आज अपनी मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर मैं आप लोगों को बता दूं कि मैं वॉइस ओवर कर रहा हूं इस वीडियो में, क्योंकि मैंने वीडियो पूरी रिकॉर्ड कर ली थी लेकिन उसके बावजूद इसमें ऑडियो रिकॉर्ड नहीं हुई है। तो पहले बात आपको बता दूं कि PhonePe, पेटीएम, गूगल पे जितने भी ऐप है ना, इनके अंदर कभी कभी स्क्रीन रिकॉर्ड नहीं होती है, ब्लैकआउट हो जाता है। तो अगर आप लोगों को सिर्फ ऑडियो आए तो आप सुन लीजिएगा क्योंकि उसी में भी आपका काम हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको अपनी PhonePe ऐप को अपडेट कर लेना प्ले स्टोर में जाके। अगर अपडेट नहीं है तो इसको अपडेट कर लेना, क्योंकि अगर आप अपडेट नहीं करोगे तो आपको UPI Lite वाला जो ये ऑप्शन है वो इसमें देखने के लिए नहीं मिलेगा। तो आपको अपनी PhonePe ऐप को सबसे पहले अपडेट कर लेना है गूगल प्ले स्टोर में जाके, और उसके बाद में आपको PhonePe ऐप को ओपन करना है। और मैं आगे के स्टेप्स आपको बता देता हूँ कि आगे आपको इसमें क्या करना है। तो सबसे पहले आपको अपनी जो PhonePe की एप्लीकेशन है इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद मैं आप इसको अनलॉक कर लेता हूँ और ऊपर आपको जो अपने लोगो दिखेगा यानी कि अपना फोटो दिखाई देगा ना, प्रोफाइल फोटो, आपको प्रोफाइल पिक्चर पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको एक न्यू ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा UPI Lite का, इसके सामने न्यू लिखा हुआ है और यहाँ पे लिखा हुआ है जीरो फेलियर, यानी कि इसमें फेलियर बिल्कुल जीरो होता है। यहाँ पे ऐड मनी का एक ऑप्शन है, अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप इसमें पैसे को ऐड कर सकते हैं। तो चलिए मैं आप लोग को इसमें पैसे को ऐड करके दिखाता हूँ। तो सिंपली आपको ऐड मनी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ से आप लोग सिंपली इसमें पैसे ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ पॉइंट्स हैं जिनको आप देख सकते हैं, जैसे कि super fast payment with zero failure जो कि मैंने आपको बताया था। उसके बाद में पेमेंट एक्सेप्ट कर सकते होती है, इसमें कहीं पे भी जहाँ पे यूपीआई पेमेंट एक्सेप्ट होती है वहाँ पे उनको कर सकते हैं। वन क्लिक पेमेंट एक्सपीरियंस के अंदर आपको देखने के लिए मिलता है, यानी कि बिना यूपीआई पिन के आप इसमें पेमेंट कर सकते हैं। और add up to two thousand rupees, यानी कि एक बार में आप दो हज़ार रुपये तक ऐड कर सकते हैं। तो सिंपली इसमें पैसे को ऐड करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पे जो एंटर अमाउंट है यहाँ पे आपको कोई भी अमाउंट एंटर कर देना दो हज़ार रुपये तक और उसको आप ऐड कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको इसमें एक अमाउंट ऐड करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे मैं आप लोग को ऐड करके दिखाने वाला हूँ दस रुपीज़, और यहाँ पे आपको दस रुपये लिख के ऐड मनी पे क्लिक करना है। यहाँ आपके सामने देखिए बैंक्स आ जाएंगे। अब यहाँ पे जानने वाली बात यह है दोस्तों ये जो UPI Lite है ना, वैसे तो सभी बैंकों को लगभग सपोर्ट करता है, लेकिन अभी भी कुछ बैंकों को सपोर्ट नहीं करता। तो यहाँ पे मेरे ऐसा आपके सामने चार बैंक है मेरे, Paytm payment bank, Canara bank और डीबीएस बैंक और चौथा है फेडरल बैंक। तो यहाँ पे पेमेंट पेटीएम बैंक और कैनरा बैंक को ही सपोर्ट करता है, लेकिन डीबीएस बैंक को जो कि डीजी बैंक की तरफ से आता है और फेडरल बैंक को ही सपोर्ट नहीं करता। तो मैं यहाँ पे कैनरा बैंक से आपको पेमेंट करके दिखाता हूँ और यहाँ पे सिंपली आपको एड टेन पे क्लिक करके पेमेंट कर देनी है। आप लोग को मेरा छोटा सा काम और करना है, अगर आपका बैंक भी सपोर्ट नहीं करता तो आपको इस वीडियो कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करके उस बैंक का नाम बता देना कि भाई ये वाला बैंक भी UPI Lite को सपोर्ट नहीं करता है, ताकि लोगों की थोड़ी मदद हो जाए। तो यहाँ पे आप चलिए आपको पैसे ऐड करके दिखाते हैं। तो सिंपली आपको अपना बैंक चूज़ कर लेना जो कि सपोर्ट करता हो UPI Lite को। उसके बाद आपको एड टेन पे क्लिक करना है और अपना पिन डाल देना यूपीआई का, और उसके बाद में आप सिंपली पेमेंट कर सकते हैं, यानी कि आपका जो अमाउंट है वो ऐड हो जाएगा आपके UPI Lite में। यहाँ पे आपको स्क्रीन नहीं दिख रही है, लेकिन कोई बात नहीं, मैं यहाँ पे यूपीआई पिन डाल रहा हूँ। तो सिंपली देख लीजिए मेरी जो पेमेंट है वो यहाँ पे सक्सेसफुली हो चुकी है और दस रुपये मेरे ऐड हो चुके हैं UPI Lite में। अब जो मेरा बैलेंस है UPI Lite का, मैं इसको सिंपली पेमेंट कर सकता हूँ किसी भी मर्चेंट पे, किसी भी क्यूआर कोड को स्कैन करके मैं वहाँ पे इस टेन रुपीज़ से पेमेंट कर सकता हूँ, वो भी बिना किसी यूपीआई पिन को डाले। तो चलिए मैं एक बार आपको चेक करके दिखाता हूँ। मैं अपने मोबाइल नंबर पे एक, एक मोबाइल नंबर पे आपको पैसे सेंड करके दिखाता हूँ। आप स्कैन करके भी कर सकते हैं क्यूआर कोड को, नहीं तो मोबाइल नंबर डाल के भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे एक मोबाइल नंबर डालता हूँ और आप लोगों को मैं यहाँ पे पेमेंट करके दिखाता हूँ UPI Lite से। तो सिंपली मैंने मोबाइल नंबर डाल दिया है। अब उसके बाद में आपको नीचे सिंपली अमाउंट एंटर करना, जिस भी अमाउंट को आप सेंड करना चाहते हैं UPI Lite से। मैं पाँच रुपये यहाँ पे एंटर करता हूँ। नीचे आपको जो पेमेंट का ऑप्शन दिखते हैं, बैंक्स दिखते हैं, आपको उस पर क्लिक करना। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे UPI Lite का ऑप्शन आ रहा है, तो आप UPI Lite से ही पेमेंट कर सकते हैं। दैट्स ऑल, हो गया आपका काम।
गाइज आप लोगों को ये वीडियो कैसे लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताना, और आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप लाइक तो जरूर करना, लेकिन हाँ वीडियो को शेयर भी कर देना जो आपके फ्रेंड्स और रिलेटिव्स हैं जो यूज़ करते हैं PhonePe को, ताकि उनको पता चल सके UPI Lite जैसी कोई सर्विस है, ताकि वो भी इसको एक्टिवेट करके रख लें। और ज़्यादा नहीं तो कम से कम दो सौ, चार सौ या पाँच सौ रुपये तो लोड करके कम से कम इसके अंदर रखो, ताकि आप लोग कहीं पर ऐसी जगह जा रहे हैं जहाँ पर आपको पेमेंट करना लेकिन आपके पास कैश नहीं है, तो हो सकता है उस टाइम पर आपकी बैंक भी काम ना करे, बैंक का सर्वर काम ना करे और बैंक के थ्रू पेमेंट ना हो, तो आप उस सिचुएशन में पेमेंट कर सकते हैं UPI Lite के थ्रू। तो काफ़ी कमाल का फीचर है, आप एक बार इसको ट्राई जरूर कीजिएगा। और आपको कोई क्वेश्चन या क्वेरी है तो मुझे कमेंट कीजिएगा नीचे कमेंट बॉक्स में। मिलूंगा आप लोगों से ऐसी किसी नेक्स्ट टेक वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।